हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Karan Rajput और आज का हमारा टॉपिक है luminous and non luminous definition example with picture. प्रकाशमान और गैर चमकदार परिभाषा एवं उदाहरण चित्र सहित। तो चलिए दोस्तों उस टॉपिक को समझते हैं। और दोस्तों मैं आपको ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हम इसी तरह के एजुकेशनल वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए बिना किसी देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Luminous, those objects which emit light by themselves are called luminous. It is capable of producing light. चलिए अब इसको आप हिंदी में समझ लेते हैं। प्रकाशमान वह वस्तुएँ जो स्वयं प्रकाश को उत्सर्जित करती है प्रकाशवान कहलाती है। यह प्रकाश उत्पन्न करने में सक्षम है। तो दोस्तों इसमें आपको एक बात का ध्यान रखना होगा, विच एमिट द लाइट यानी कि प्रकाश को उत्सर्जित करती है। दूसरा कैपेबल ऑफ प्रोड्यूसिंग लाइट यानी कि प्रकाश उत्पन्न करने में सक्षम है। ये Luminous की विशेषता आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए दोस्तों इसके हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो सबसे पहले है सन यानी कि सूरज, उसके बाद आता है स्टार्स यानी कि तारे, और फिर आता है इलेक्ट्रिक बल्ब यानी कि बिजली के बल्ब। तो आप इन तीनों के चित्र देख सकते हैं। Non luminous, those objects which do not emit light by themselves are called non-luminous. It is not capable of producing light, but possibly capable of reflecting light from another source. तो चलिए दोस्तों इसको अब हिंदी में समझ लेते हैं। गैर चमकदार वह वस्तु जो स्वयं प्रकाश को उत्सर्जित नहीं करती है गैर चमकदार कहलाती है। यह प्रकाश उत्पन्न करने में सक्षम नहीं होती है, लेकिन संभवतः दूसरे स्रोत से प्रकाश को प्रतिबिंब करने में सक्षम होती है। तो दोस्तों उसमें ध्यान देने वाली बात यह है, which do not emit light यानी प्रकाश को उत्सर्जित नहीं करती है, और दूसरा not capable to producing light यानी कि प्रकाश उत्पन्न करने में सक्षम नहीं होती है। आपको इस चीज का ध्यान रखना है। तो इसका सेकंड पॉइंट है वो है possible capable of reflecting light from another source यानी कि संभवतः दूसरे स्रोत से प्रकाश को प्रतिबिंब करने की क्षमता होती है। तो चलिए इसको अब उदाहरण के जरिए हम इसको समझते हैं।
तो अब हम इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। तो सबसे पहले आता है मून यानी कि चंद्रमा। कई लोग कहते हैं कि चंद्रमा तो चमकता है तो फिर ये Non Luminous कैसे हो सकता है, यानी कि गैर चमकदार कैसे हो सकता है। तो मैं आपको ये बता दूं कि अभी हमने पीछे जो पढ़ा था यानी कि रिफ्लेक्शन करता है। देखिए सूरज की रोशनी चंद्रमा पर पड़ती है, इसीलिए ये जो है रिफ्लेक्ट करता है, इसका खुद का प्रकाश नहीं है, यानी कि प्रकाश को प्रतिबिंब करने में सक्षम होता है, पर इसकी खुद की लाइट नहीं होती है, खुद का प्रकाश नहीं होता। आपको इस चीज को ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए अब आगे के हम उदाहरण देख लेते हैं। अगला उदाहरण है हमारा पेपर यानी कि कागज, और उसके बाद आता है प्लास्टिक। तो ये सारे उदाहरण आपको हमने दिखा रखे चित्र में। तो दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज उसको लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।